नमस्कार किसान साथियों, स्वागत करता हूं आज एक बार आप सभी का फिर से Rais Nursery में। तो किसान साथियों, जो सामने की ओर ये आप वैरायटी देख पा रहे हैं, ये tomy etkins वैरायटी है, जिसकी वीडियो एक हमने पहले भी बना के डाली थी और दूसरी वीडियो फिर हम बना के जो है आप लोगों को दिखा रहे हैं, क्योंकि कलर ये आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा कलर इसका आया हुआ है, जो कि ये अभी पर्पल कलर में है और अभी पकने के टाइम पे ये रेड कलर में आ जाता है, पूरा ही रेड कलर में। और इसका जो आम होता है, साइज़ होता है, लमसम में साइज़ इसका हो जाता है 500 से 1 किलो तक जो है इसका साइज़ हो जाता है। और मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा, कलर वाला सिस्टम भी बताऊंगा, कलर का क्या सिस्टम होता है। जैसे कि जो आम होते हैं, जिस जिस आम पे धूप लगती है, सनलाइट लगती है, उसी आम पे कलर आता है। जैसे कि बहुत सारे आम होते हैं पत्तों में छुप जाते हैं तो उन पे कलर नहीं आ पाता है। तो ये आप जो आम देख पा रहे हैं तो ये जो है एकदम खुले में है, इन पे जो है कलर आया हुआ है। इसी तरीके से मैं आप लोगों को ये आप दूसरा आम ये, ये आप जो देख पा रहे हैं, इस पर एकदम ही कलर नहीं आया हुआ है, हल्का सा कलर है एकदम, ये पूरा ही हरा है। और दूसरा भी आम मैं इसी तरीके से दिखाऊंगा, जितने भी आम सभी बाहर होंगे जिन पे धूप लग रही है वो उन पे सभी जो है कलर आया हुआ है, सभी आमों पे ये आप देख सकते हैं, ये भी एकदम हरा है। तो ये सब एक ही पेड़ के हैं, ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से इस पे धूप लगती है तो उसी पे कलर आता है। तो इस तरीके से अपनी नर्सरी में सभी जो है मदर प्लांट लगे हुए हैं कलर वैरायटियों के और बौनी प्रजाति के। और ये आम काफ़ी अच्छा है और इसका आम का जो मिठास होता है वो औसत दर्जे का होता है, जैसे कि ए, मतलब कि सब लोग खा सकते हैं, जैसे कि ज़्यादा मीठा नहीं होता है। किसी के शुगर है या डायबिटीज़ है और काफ़ी बीमारियों में भी इसे खाया जाता है। ये आम आप लोग ये देख सकते हैं। और इस आम का जो रेट होता है, मान के चलिए बहुत ही अच्छा रेट आप लोगों को मिल जाएगा। बात करें अगर इसकी फ्रूटिंग की, तो ये हर साल जो है आप लोगों को फल देने वाली वैरायटी है। ऐसा नहीं है कि एक साल फल आया एक साल फल नहीं आया, एक भी साल ये बीट नहीं करती है, फल ज़रूर देगी आपको ये वैरायटी। ये आप देख सकते हैं इस पर रेड कलर आया है और आप देख सकते हैं पाउडर कितना प्यारा आम लग रहा है। तो इसके प्लांट अपनी नर्सरी में अवेलेबल हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9219263385। इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है, आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ऐसी वीडियो आप लोगों को बाहरी वीडियो देखने को मिलती है, जैसे कि अदर देशों की, अदर कंट्रीज़ की वीडियो देखने को मिलती हैं। और ये आप जो दूसरी और सामने की ओर ये आप देख पा रहे हैं mango, ये गुलाब गुलाब जामुन वैरायटी है और ये भी वैरायटी अच्छी वैरायटी है। और इसका आम जो होता है खाने में काफ़ी अच्छा होता है और काफ़ी खुशबू होता है। और इसका आम का साइज़ लमसम में 200-250 ग्राम इस रेंज में जो है आम का जो है वेट रहता है। ये आप देख सकते हैं, इस पर भी काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग हुई है, काफ़ी अच्छी फलने वाली वैरायटियाँ हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को हमारी नर्सरी में वैरायटी मिल जाएंगी। हमारी नर्सरी में जितनी भी आप लोगों को वैरायटियाँ दी जाती हैं सभी 100% ओरिजिनल वैरायटियाँ दी जाती हैं। तो इसी के साथ में मैं अभी आपको दूसरी वैरायटी दिखाऊंगा जो कि गुजरात की वैरायटी है, केसर वैरायटी। बहुत सारे लोग जानते होंगे, केसर वैरायटी भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है।
तो ये आप जो सामने की ओर देख पा रहे हैं, ये केसर mango है, गुजरात की बहुत ही फेमस वैरायटी है, ये आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा। तो इस तरीके से आप लोगों को वैरायटियों के प्लांट मिल जाएंगे। हम लोग के जो मदर प्लांट हैं, इन्हीं सब मदर मदर प्लांट से हम लोग प्लांट तैयार करते हैं। और दूसरी वैरायटी जो आप ये सामने की ओर देख पा रहे हैं, ये पूसा की अमरपाली वैरायटी है, बहुत ही अच्छी वैरायटी है। ये भी आप लोगों को जो है हर साल आप लोगों को फल देने वाली वैरायटी है और काफ़ी अच्छी वैरायटी है, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैं अभी आप लोगों को sansesan mango भी दिखाऊंगा। sansesan mango काफ़ी अच्छी वैरायटी है, वो भी अमेरिकन वैरायटी है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये sansesan mango है। ये पर्पल कलर में रहता है, डार्क अभी इस पर और कलर आएगा। अभी mango पूरी तरह से मेच्योर नहीं हुए हैं। अगर वेट की बात करें, इसका भी वज़न रहता है लमसम में पाँच छः सौ सात सौ ग्राम तक इस रेंज में जो है इसका चला जाता है वेट। तो ये आप लोग देख सकते हैं, इस तरीके से इन वैरायटियों के हमारे पास जो है मदर प्लांट भी लगे हुए हैं और साथ ही साथ में आप लोगों को जो है mango भी लगे दिखा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। तो जो किसान भाई वीडियो में पहली बार हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली आने वाली वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। और इस तरीके की जो है इस इन सब वैरायटियों के बारे में मैं आप लोगों को इस वजह से बताता हूँ क्योंकि इन वैरायटियों का जो है प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा है। ये रिज़ल्ट आप लोगों को बहुत ही अच्छा देंगे और मार्केट की रेट बात करें तो बहुत ही अच्छा रेट आप लोगों को देंगे और जो है हर साल फलने वाली वैरायटी है, पहली तो बात ये है। तो किसान भाइयों चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।